आवासिय पट्टों की मांग को लेकर लोगों ने कुक्षी के विजर स्थंब चराहे पर धन्ना प्रदर्शन किया, बड़ी संख्या में महिला और पुर्शों ने धन्ना प्रदर्शन में शामिल होकर प्रिशासन से पट्टों की है आवासिय पट्टों की मांगों लेकर नगर के विज़ स्थम्ब चराहे पर बड़ी संख्या में महिला और पुर्षों ने आंदोलन किया, आंदोलन कर रही महिला और पुर्षों से कुक्षी विधान सभा के विधायक इवंपूर्व कैबिनेट मंद्री सुरेंत सिहा हानी मेरा नाम सपुन तला है, पट्टे के लिए बेठे हैं यहां पर, मैं पिछले तीन साल से यह मतलब की आपिस टू आपिस कर रही हूं, मैंने यहां कुक्षी एसडियम को दिया और अपने कलेक्टर साफ के पास भी गई और मैं भोपाल भी गई थी, और मुझे महां से आस्वासन देते हैं कि यहां हो जाएगा, पर अभी तक कुछ आने की कारवाई नहीं होई, जबकि मुख्य मंत्री जी कहते हैं कि जो जहां रहेगा, महीं उनका पट्टा दिया जाएगा, तो हम लोगों के साथ यह सब भेद देने हेतु सूची तयार कर, पात्र व्यक्तियों को आवासिय पट्टे देने का प्रावधान किया था, वर्तमान के सरकार एवं इस्थानिय नगर परिशत ने उक्त आवासिय पट्टों के वितरण में लेट लतीफी एवं भेदभाव पूर्ण कारेवाही से कई पात्र ब सासन है, नगरपाली का पट्टा नहीं दिती, नगरपाली का सिर्क जो है, एक सर्वे में सासन को साहता दित किये, अब जहां तक पट्टे वितरण की बात है, तो वर्स 2020 में सर्विक्षण हुआ था, पट्टों का लेके, उसमें कलेक्टर मोहदेदारा 202 हिद्गराईयों क कि सुची को अनुमोदित किया गया था, ततकालेन एजडिम मोहदेदारा फिर उनकी कुछ जांच कराई थी, और उसमें से 36 इद्गराई पात्र पाये थे, तो उन लोगों को पट्टा बन गए है, उन पे ततकालेन एजडिम मोहदे की साहिन है, उनका वितरण तो हम अभी कुल मिलाकर लोगों में पट्टे नहीं मिलने पर सरकार के प्रती खासा आक्रोश दिखाए दी रहा है, व्यूरर रिपोर्ट, MP News TV, कुक्षी करोडों दर्शोकों का मिल रहा साथ, MP जी बात, MP News के साथ